सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें कि आंगनबाड़ी बहनों का, सहायिका बहनों का, मिनी बहनों का और शिशु पालना गृह की कार्यकर्ता बहनों का सबका मानदेय बढ़ चुका है। निदेशालय से मानदेय वृद्धि का आदेश भी जारी कर दिया गया है। कितना कितना मानदेय अब आंगनबाड़ी बहनों को, कितना मानदेय अब सहायिका बहनों को और कितना मानदेय शिशु पालना गृह की कार्यकर्ताओं को मिलेगा, वो सब आपको बताएंगे। ये रहा वो मानदेय वृद्धि का आदेश जो निदेशालय से जारी हुआ है। पहले कितना मिलता था और अब कितना मिलेगा वृद्धि के बाद, वो सब बातें लिखी गई हैं। 4 मार्च 2024 को अभी-अभी इसी महीने दो दिन पहले ये लेटर आया। आज 6 तारीख है, 6 मार्च है और ये 4 मार्च को लेटर उत्तर प्रदेश में, सॉरी उत्तर प्रदेश नहीं, राजस्थान सरकार में ये जारी हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और यूपी में तो बस उम्मीद लगी रहती है सरकार से, बाकी सरकार दे कुछ नहीं रही। और उससे भी बड़ी बात कि हमारे यहाँ पर कोई ना प्रदर्शन है न कोई मैदान में है। छोटे मोटे यूनियन अपने बस मासिक बैठकों तक ही सीमित बेचारे रह पाते हैं। सरकार को छोटी मोटी चेतावनी बस मीडिया तक वो पहुंचा पाते हैं, लेकिन कुछ भी ऐसा नहीं हो पा रहा है जिसकी वजह से सरकार के कानों तक आंगनबाड़ी बहनों की आवाज जा सके। यहां तक कि बहुत से यूनियन के भाई बहन ऐसे भी हैं जो मौजूदा सरकार से मिलकर के बहुत से कामों को करते हैं। वो उनकी पर्सनल बात है किसी भी पार्टी को सपोर्ट करना, लेकिन हाँ वो आपका अलग है। लेकिन बहनों की अगर जिम्मेदारी आपके कंधों पर है तो उनकी आवाज भी उन तक पहुंचाना और बहनों का भला कराना, ये भी आपकी प्रथम जो है प्राथमिकता में रहना चाहिए। लेकिन खैर जो चल रहा यूपी का तो उसको साइड में रखो, राजस्थान की बात कर लो इस वाले आदेश की। बहुत सारी बहनें राजस्थान की, सबको ऑल इंडिया परिवार की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आपका मानदेय में वृद्धि हुआ, अब आपको कितना मानदेय मिलेगा उसको लेकर के ये लेटर भी जारी हो गया। ये लेटर आप देख रहे हैं, राजस्थान की सरकार ने निदेशालय को, निदेशक जी को और शासन सचिव को भी महिला बाल विकास विभाग में ये भेजा है। वैसे में भी लिखा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका, शिशु पालना गृह की कार्यकर्ता, इनके मानदेय में वृद्धि के संबंध में माननीय मुख्यमंत्री महोदय की बजट घोषणा वर्ष 2024-25 के बिंदु संख्या 4 के ए में क्रम में वित्त व्यय में विभाग की आईडी संख्या 26/2/2024 द्वारा प्रदत्त सहमति के अनुसरण में आंगनबाड़ी सहायिका और शिशु पालना गृह की कार्यकर्ता इनको दे मानदेय की दरों में शत प्रतिशत राज्य निधि मद में 10% वृद्धि 1/4/2024 से वृद्धि की जाकर निम्नानुसार संशोधित करने की प्रशासनिक एवं वित्तीय स्वीकृति एतद द्वारा प्रदान की जाती है। मैंने कुछ दिन पहले आप लोगों को बताया था कि राजस्थान में 10 परसेंट की मानदेय वृद्धि सरकार ने की है, घोषणा सरकार ने दरअसल की थी और मैंने कहा था आदेश का इंतजार करना, शासन से आदेश आ जाएगा तो हम दिखाएंगे। तो बहनों 10 परसेंट की वृद्धि ही आपके वहां राजस्थान में अभी इस आदेश के मुताबिक हुई है। लेकिन हाल ही में कुछ बातें और थीं, यूनियनों ने मिलकर के जो है वार्ताएं की थी मंत्री लोगों से, उन्होंने आश्वासन दिया था, कहा है कि जो है यहाँ पर आने वाले समय में हम तेरह हजार रुपये मानदेय करेंगे, ऐसी कुछ बातें निकल के आई। तो इन चीज़ों पर सहमतियां बनी हैं। अब देखना ये होगा कि वो तेरह हजार आगे कब तक करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी इस समय जो वृद्धि दस परसेंट की हुई है उस हिसाब से बहनों को मानदेय कितना मिलेगा वो आपकी स्क्रीन पर बहनों दिख रहा है। जैसे कि बात करें यहाँ पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की, तो आंगनबाड़ी बहनों को छह कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक तो वो कार्यकर्ताएं जो नॉन मैट्रिक हैं, यानी दसवीं पास नहीं हैं। एक हैं जो नॉन मैट्रिक हैं, साथ में पांच साल का अनुभव भी हो चुका है नौकरी करते हुए, उनका अलग है। फिर नॉन मैट्रिक जो दस साल से जिनको अनुभव हो चुका है काम करते हुए, नौकरी करते हुए, फिर जो मैट्रिक पास है वो वाली, फिर मैट्रिक पास और पांच वर्ष का जिनके पास अनुभव है वो वाली, और फिर मैट्रिक पास प्लस दस साल का अनुभव है वो वाली। इस तरह से छह कैटेगरी में इनको बांटा गया है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि अगर हम बात करें यहां पर मानदेय की, तो जैसा कि आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा कि आठ हजार नौ सौ चौरासी रुपया नॉन मैट्रिक को मिलते थे, अब से नौ हजार चार सौ उनतालीस रुपया उनको मिला करेगा। नॉन मैट्रिक पांच वर्ष के अनुभव वालों में पहले नौ हजार अठारह मिलते थे, अब नौ हजार चार सौ तिहत्तर रुपया मिला करेगा। नॉन मैट्रिक प्लस दस साल वाली जो थी उनको नौ हजार चौवन मिलते थे, अब उनको नौ हजार पाँच सौ नौ रुपया मिले जो है मिलेगा। यानी अगर आप देखें मोटे तौर पर तो मुश्किल से आपको ये पाँच सौ रुपये का वृद्धि दिखाई देगा, पाँच सौ से भी कुछ कमी पड़ जाएंगे। ये वृद्धियां वहां पर हुई हैं, बहुत बड़ी वृद्धि नहीं इसको कहेंगे, लेकिन हाँ समय के साथ थोड़ा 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 ये जो वृद्धि होती चली जा रही है, फिर भी ठीक है कि हाथ कुछ तो आया। यूपी में तो आपने देखा होगा दो हज़ार सत्रह अठारह के बाद कितने साल बीत गए, दो दो बार सरकार ने जो है शासन में सत्ता में रही, तीसरी बार की तैयारियां होने वाली हैं। अब आप समझ रहे हैं, फिर भी बढ़ा उसके बाद चवन्नी नहीं, और आज भी पैसा इन राजस्थान जैसे राज्यों से, मध्य प्रदेश जैसे राज्यों से बहुत कम है यूपी की बहनों का। तो आप देख रहे हैं एमपी में तेरह हजार रुपया मानदेय, अभी जुलाई से चौदह हजार रुपया हो जाएगा क्योंकि वार्षिक वृद्धि लागू है, लेकिन यहां पर यूपी में ऐसा कुछ नहीं है। मैट्रिक वालों को पहले नौ हजार चौवन मिलते थे, अब नौ हजार पांच सौ नौ मिलेंगे। मैट्रिक प्लस पांच साल के अनुभव वालों को नौ हजार नब्बे मिलते थे, अब नौ हजार पांच सौ छियालीस मिलेंगे। मैट्रिक प्लस दस साल का अनुभव वालों को पहले नौ हज़ार एक सौ पच्चीस मिलते थे, अब नौ हज़ार पाँच सौ इक्यासी मिलेंगे। ऐसे फिर आंगनबाड़ी जो सहायिका हैं, इनको पाँच हज़ार दो सौ शायद पचपन रुपया या छियासी रुपया कुछ लिखा हुआ है, साफ क्लियर नहीं है, इतना पहले मिलता था। अब इनको कितना मिलेगा, जो है छियासी ही शायद लिखा हो, और यहाँ पर अब मिलेगा पाँच हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपया। साथ ही फिर शिशु पालना गृह की कार्यकर्ता को चार हज़ार एक सौ चालीस रुपये मिलते थे, अब चार हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये मिलेंगे। तो इस हिसाब से कुछ कुछ बहनों के इतने इतने पैसों में बस वृद्धि हुई है। और ये वृद्धि कब से है ये भी ध्यान दीजिएगा, एक अप्रैल 2024 से दे मानदेय दर प्रति माह। तो बहनों मार्च महीना चल रहा, मार्च से ये पैसा नहीं मिलेगा, अप्रैल से पैसा आपको ये मिलेगा। और अप्रैल से मिलेगा का तात्पर्य क्या है कि एक अप्रैल से जब अप्रैल का पूरा महीना आप नौकरी करोगी, फिर जब अप्रैल का पैसा आएगा, और कब आएगा, अप्रैल का पैसा मई में आएगा, क्योंकि जब महीना पूरा हो जाता है तब उसके पिछले वाले महीने का पैसा आता है। तो अप्रैल का पैसा यानी ये जो बढ़ा हुआ वृद्धि वाला पैसा है, ये आपको मई में जब मानदेय अप्रैल का आएगा तो उस टाइम पर आपको ये बढ़ा हुआ धनराशि देखने को मिलेगा। ऑल इंडिया ने बड़े ही आराम से सही चीज़ों को आपको समझाया है, उम्मीद है आपने इसको ध्यान से सुना और समझा होगा। अनीता बहन राजस्थान से हैं जिन्होंने ये जानकारी भेजी है, बहन को भी धन्यवाद कि मानदेय वृद्धि के आदेश वहां जारी हुए और उन्होंने भेजा भी है। साथ में एक छोटा सा वीडियो भी भेजा है, वीडियो को देखेंगे उसके बाद फिर चैनल पर प्रसारित करेंगे। शायद बहनें वहां पर खुशी वगैरह मना रही होंगी। आ, फिर आगे चलते हैं, यहाँ पर कन्नौज से भी एक लेटर है, डीपीओ महोदय जो कन्नौज के हैं राजेश कुमार वर्मा जी, उनका लेटर है पाँच ये मार्च का, और सीडीपीओ लोगों को कन्नौज में उन्होंने भेजा है, पत्रांक दस बाईस है और लिखा गया है कि जैसा कि आप अवगत हैं कि निदेशालय बाल विकास सेवा पुष्टाहार उत्तर प्रदेश लखनऊ के द्वारा स्पष्ट निर्देश हैं कि पुष्टाहार प्राप्त होते ही तीन दिन में पुष्टाहार का वितरण स्वयं सहायता समूह के माध्यम से आंगनबाड़ी केंद्रों पर उपलब्ध कराए जाने के निर्देश हैं। तदनुसार आंगनबाड़ी कार्यकर्ती उक्त पोषाहार को पात्र लाभार्थियों को वितरण करेंगी। अधोहस्ताक्षरी के संज्ञान में आया है कि आपके द्वारा पोषाहार का जो वितरण है समय से नहीं किया जाता है, जिस कारण पोषाहार से संबंधित अनेकों शिकायत आईजीआरएस पोर्टल के माध्यम से एवं विभिन्न माध्यमों से प्राप्त होती हैं। उक्त के अतिरिक्त यह भी संज्ञान में आया है कि आप द्वारा दो माह का पोषाहार एक बार ही वितरण किया जाता है तथा पोषाहार वितरण में अनियमितता भी की जाती है। आपको निर्देशित किया जाता है कि पोषाहार प्राप्त होते ही तीन दिन के अंदर पोषाहार का वितरण कराएं और पोषाहार वितरण में किसी भी प्रकार की अनियमितता ना हो। इसके संबंध में आप स्वयं निगरानी करें, जिससे कम से कम पोषाहार की शिकायतें जनमानस के माध्यम से प्राप्त ना हो। यानी कुल मिलाकर के लाभार्थी शिकायत कर रहे हैं, जिसके चलते दिक्कतें आ रही हैं। तो ऐसे में ध्यान देने लायक बात यह है, कहा जा रहा है कि कहीं कहीं कुछ कार्यकर्ता हैं जिनकी शिकायतें आ रही हैं कि दो दो महीने का जब राशन इकट्ठा आ जाता है कहीं कहीं परियोजना में, तो वहाँ पर जो है वो एक ही माह का बांटती हैं, एक माह का बांटती नहीं है, जैसी शिकायतें लाभार्थी फिर करते हैं। तो ये शिकायतें ना आए, इसके लिए वहाँ पर निगरानी करने के लिए भी बोला गया। रागिनी बहन कन्नौज से हैं, जिन्होंने अपने वहाँ से जानकारी प्रसारण के लिए भेजी थी। उमा बहन है हमारी सीतापुर से आती हैं, इनका क्या कहना? इनका कहना है कि ब्लॉक बेहटा है, जिला सीतापुर से है। भैया जी ये बताने की कृपा करें, हम रोज़ आपकी खबरें सुनते हैं, अब हमारे मोबाइल में यूट्यूब खोलते हैं तो नहीं आता है, अब मुझसे बोलना पड़ता है, पहले आ जाता था, तीन साल से देख रहे हैं, हमको बहुत अच्छा लगता है, सभी जानकारी मिलती हैं। तो देखो बहनों, हो सकता है आपके मोबाइल से चैनल सब्सक्राइब ना रहा हो, या आपने गलतीवश जो उसको अनसब्सक्राइब कर दिया हो, या किसी और ने कर दिया हो। जैसे अनसब्सक्राइब यानी जब सब्सक्राइब हो चुका होता है दोबारा वहीं दबा दोगे तो अनसब्सक्राइब हो जाएगा। तो अपना जो हमारा ऑल इंडिया आपका जो चैनल है बहनों, आ, उसको देखो कि वो सब्सक्राइब है कि नहीं है। सब्सक्राइब है तो अच्छी बात है, तो फिर वीडियो अपलोड होंगे तो मोबाइल में अपने आप नोटिफिकेशन आ जाएगी वीडियो की, और अगर नहीं तो फिर नहीं आ पाएगी। इसीलिए मैं हमेशा कहता रहता हूं कि जिनको खबरें देखनी है वो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। बहुत से भाई बहन हैं जो चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो खैर इन बहन को पता है, मोबाइल में बोल करके भी जो है जो भी देखना हो वो मंगा लो आ जाता है, तो वैसे भी वो कर लेती हैं। लेकिन फिर भी अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगी तो सब्सक्रिप्शन वाले ऑप्शन में आपको वहाँ पर सारे वीडियो मिलते रहेंगे, कहीं इधर उधर पूरा ढूंढना नहीं पड़ेगा। विमला बहन कौशाम्बी से हैं, उन्होंने अपने वहाँ से भी एक ये भेजा था कि आंगनबाड़ी भर्ती प्रमोशन की गाइडलाइन क्या है, जरा भेजने का कष्ट करें। देखो गाइडलाइन आज नहीं निकली है, आंगनबाड़ी भर्ती और प्रमोशन की जो गाइडलाइन है वो 21 मार्च 2023 में निकली थी। एक साल धीरे धीरे होने को आ रहा है और एक साल पहले ही ऑल इंडिया चैनल पर सब बताया गया है, उसके बाद भी कई बार बताया गया है। उम्मीद है वीडियो चैनल पर पड़ा है यानी अपलोड है, आप उसको देखें और ध्यानपूर्वक उसको सुने, गाइडलाइन को जानें। अक्षरशः चीज़ें वहाँ पर सब बताई गई हैं। कलबीरी बहन मुजफ्फरनगर से हैं, बात करें अगर हम इनकी तो इन्होंने अपने वहाँ से ये मामला भेजा है। बेटा खुश रहो, मैं कलबीरी जो है पुरकाजी ब्लॉक से हूँ, मुजफ्फरनगर से। हमारा समूह वालों को जब भी राशन देते हैं तो हर बार दो तीन पैकेट तेल का कम देते हैं और ऐसे ही दाल के, लेकिन लाभार्थी हमारे साथ बहुत लड़ते हैं और हमारे जो है पोषण कुछ लिखा गया उस जो है कुछ कर पर लाभार्थी पूरे चढ़न चढ़ जो है चढ़ाने जो है होते हैं, ऐसे कुछ लिखा है। यानी पोषण ट्रैकर पर कहना चाहती हैं कि लाभार्थी पूरे चढ़ाने होते हैं, काम आता है और चार्ज भी मेरे पास है। चार्ज वाले सेंटर की गर्भवती धात्रियों का जो है जीरो राशन आता है, लाभार्थी बहुत लड़ते हैं, तो भाई जीरो राशन क्यों आता है? फीडिंग वीडिंग का ध्यान रखो पोषण ट्रैकर पर उस चार्ज वाले सेंटर का।
अगर फीडिंग नहीं होगा तो फिर नहीं आएगा और फीडिंग होगा तो आएगा, क्योंकि बहुत सी बहनों का चार्ज वाला सेंटर उनके पास है और चार्ज वाले सेंटर पर भी राशन आता है। ऐसा नहीं है कि गर्भवती हैं तो उनका जीरो आएगा आएगा ही नहीं, तो ऐसा नहीं है। तो फीडिंग का भी समय से ध्यान रखें। डीआई तीन माह में बनती हैं, उसके पहले फीडिंगें हो जाती हैं उनका, फिर वहाँ पर आता रहता है। तो कुछ ना कुछ चीज़ें हैं, ध्यान में रखो। और फिर भी अगर दिक्कतें हो रही हैं, राशन कम रिसीव कराया जा रहा है तो आप रिसीव ना करें, आप शिकायत करें उच्चाधिकारियों को, ये आपके अधिकार में है। और कई बार आदेशों में कई जनपदों के डीपीओ लोगों ने बोला भी है कि अगर राशन कम रिसीव कराया जा रहा है, मानक के हिसाब से नहीं दिया जा रहा है, पर्ची में रिसीविंग वाली पर्ची में कुछ और है, मौजूदा समय में आपको कम दे रहे हैं कटौती करके, चाहे परियोजना के हो चाहे कोई भी हो, तो उसको लेकर के आप शिकायत करें। समूह की गलती, परियोजना कार्यालय में अगर कम दिया जा रहा है, काट रहे हैं, तो समूह उसके लिए उत्तरदायी है कि वो वहाँ से जो है राशन रिसीव ना करे, शिकायत करे, चाहे फिर तुरंत डीएम को फोन करे या किसी को भी करे, वो उसकी जिम्मेदारी जवाबदेही। वहीं दूसरी तरफ अगर समूह वहाँ रिसीव कर लेता है, पर्ची पर लिखता है इतने पैकेट, मौजूदा में उसकी कटौती करके वहाँ से वो लेकर के आ रहा, तो वो जिम्मेदार हो गया समूह उसके लिए वहाँ से लाने का कि हाँ इतना लाए और तुमको रिसीव करा रहे। अगर तुमने भी उसको रिसीव कर लिया, मौजूदा समय में पैकेट कम है, पर्ची पर ज़्यादा लिखे हैं और आपने रिसीव कर लिया, तो फिर उसके बाद आप आंगनबाड़ी बहन आपकी जिम्मेदारी जवाबदेही बन गई। ये तो हो गया कि हाँ आपको पूरा मिल गया, जो पर्ची में है वो लिखित में है वही माना जाएगा, सामने कितना है वो आप जानो, आपका ही जो जिम्मेदारी है उसको काउंट करो, देखो न कम है ज़्यादा है क्या है, कम है तो शिकायत करो, रिसीव ना करो, ये आपकी व्यक्तिगत जिम्मेदारी है। और आपसे पहले समूह की थी परियोजना से लाने की, वहां से अगर वो गलती करके आ रहे हैं तो आप उसको आगे ना बढ़ाओ। लेकिन कहीं ना कहीं समूह लेकर के आते हैं, आंगनबाड़ी को देते हैं, आंगनबाड़ी भी रख लेती हैं। क्यों? क्योंकि आंगनबाड़ी बहनें भी विभाग के खिलाफ जाने वाली नहीं। रीज़न उसके भी कई सारे हैं, उसमें से सबसे बड़ा रीज़न है कि ये भी देखने को जगह जगह मिलता है कि विभाग के खिलाफ जाएंगी कैसे। कुछ ना कुछ कार्यकर्ताओं का कहना होता कि अगर वो कहेंगी तो फिर विभागीय लोग फिर जांच करेंगे, फिर वो एक एक लाभार्थी को पकड़ेंगे और पूछेंगे क्या आपको इस महीने का राशन मिला, फिर एक एक लाभार्थी पोषण ट्रैकर का वो खंगालेंगे और देखेंगे फलाने का नाम चढ़ा इनको फिर मिला क्यों नहीं, क्यों नहीं मिला, क्या हुआ, तो उसमें फिर कार्यकर्ताओं को दिक्कतें आएंगी। तो कहीं ना कहीं ये दिक्कतें तो फिर बनी रहेंगी और यही वजह है कि भ्रष्टाचारी जगह जगह हो रही है, राशन के पैकेटों में कटौती भी हो रही है, लेकिन उसके खिलाफ कोई जाना नहीं चाहता। बस छोटी मोटी शिकायतें इधर उधर हो जाएं और वो कहते हैं ना दूसरे के कंधे पर बंदूक रख करके निवारण हो जाए, बस इसी की फिराक में हर कोई नजर आता है। ये कड़वा सत्य है, माने कोई या ना माने, बोलना हमारा कर्तव्य है, क्योंकि जो भी काम हमारे कंधों पर है हम उसको जिम्मेदारी से, सच्चाई से, बेबाकी जो है तरीके से बोलते हैं। और अक्सर यही होता है, दो चार छः दस पंद्रह बीस पचास बहनें छोड़ दो बात अलग है, लेकिन ज़्यादातर मायनों में यही है। ब्लॉकों पर, परियोजनाओं पर राशन के पैकेटों में कटौती होती हैं, अगर होती हैं, हर बहनें कहती हैं, तो उसके खिलाफ एक्शन फिर क्यों नहीं लिए जाते? कोई क्यों बहनें उसके खिलाफ जाती नहीं? जानना जाने का कारण भी आप सब समझते हो कि विभागीय कार्रवाई के डर से।
बहुत सारे यहाँ पर पहलू फिर बन जाते हैं। कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी जनपद खीरी की बात करें तो पाँच मार्च को उन्होंने अपने यहाँ पर एक लेटर जारी किया। विजसंडी सत्रों पर दी जाने वाली सेवाएँ और लॉजिस्टिक की उपलब्धता के संबंध में है। तो माह फरवरी का शेयर वहाँ पर डाटा वगैरह किया गया मॉनिटरिंग करने के बाद में, तो कुछ इस तरह से वहाँ पर ये पाया गया सिस्टम कि क्या कैसा है। यूपी का यहाँ पर ये सब दर्शाया गया कि कैसा क्या रहेगा। तो वो सब आंकड़े आए हैं। फिलहाल लिखा गया है कि आंकड़ों के अवलोकन से स्पष्ट है कि कुछ ब्लॉकों ने राज्य और जनपद के औसत से कम प्रदर्शन किया। आपको निर्देश है पत्र का संज्ञान लें, अपने स्तर से मॉनिटरिंग में पाए गए बिंदुओं के अनुसार कर्मचारियों के साथ बैठक और उसका संज्ञान लें, गुणवत्ता में सुधार करें। यही सब चीज़ें कराई गई कि हंड्रेड परसेंट लॉजिस्टिक की उपलब्धता होनी चाहिए। ये सब बातें भारत प्रसाद जी हैं डीपीओ लखीमपुर खीरी से, जिन्होंने अपने वहाँ से ये जारी किया था। तो यहाँ पर कई जो है यूपी के कुछ जनपदों का जो है कुछ मामला, शायद कुछ वहाँ की परियोजनाओं का दरअसल मामला है उनके वहाँ पर। ऊपर देखो ब्लॉक इनके वहाँ शायद यूपी और डिस्ट्रिक्ट लिख दिया गया, ये फिर ऐसे सब बातें लिखी गई, हो सकता है कुछ आंकड़ों में इधर उधर हो। संजीत जी हैं लखीमपुर खीरी से, उन्होंने अपने वहाँ से ये मामला प्रसारण के लिए भेजा था। और आज के इस वीडियो को दोस्तों यहीं तक रखते हैं, धन्यवाद।